हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे औरा के बारे में। औरा क्या होता है, कैसे बनता है, कैसे इसे स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, कैसे इसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, ये सारी जानकारी। तो आइए जानते हैं औरा के बारे में। औरा अर्थात आभा मंडल। इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं, जितने भी सब्सटेंसेस हैं, सबके चारों ओर एक एनर्जी फील्ड होता है। चाहे फिर वो लिविंग हो चाहे नॉन लिविंग थिंग हो, हर चीज़ के चारों ओर एनर्जी फील्ड होता है। और ये साइंस भी प्रूव करती है कि हर चीज़ ऊर्जा है, पूरी की पूरी दुनिया एनर्जी है, पूरी की पूरी एग्जिस्टेंस एनर्जी है। और औरा को अगर साइंटिफिक वे में डिस्क्राइब किया जाए तो इसे कहेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, जो कि हमारी अर्थ का भी होता है, हर इंसान के चारों ओर भी होता है, और हम इसे ह्यूमन एनर्जी फील्ड भी कहते हैं। इन्हें हम अपनी नेक डाइस से नहीं देख सकते, या फिर हम ये भी कह सकते हैं हमारे चारों तरफ एक कलरफुल मिस्टीरियस वर्ल्ड है जो कि डिपेंड करता है हमारी physical, emotional और मेंटल स्टेट के ऊपर, जो कि हम सेंस कर सकते हैं। इन आंखों से नहीं देख सकते, बट हम अपने सबकॉन्शियस माइंड के थ्रू सेंस कर सकते हैं। और औरा कभी भी स्टैटिक नहीं होता, एक जैसा नहीं रहता है, ये हमेशा डिपेंड करता है हमारे थॉट प्रोसेस के ऊपर। और कैरेलियन फोटोग्राफी के थ्रू, थ्रू हम अपना औरा चेक भी कर सकते हैं। हम लोगों ने बहुत बार ऐसा महसूस भी किया होता है ना कि कई बार हम किसी व्यक्ति के टच में आते हैं या किसी के आ, से बात करते हैं, सिर्फ उनकी प्रेजेंस, बात ना भी करें, उनकी प्रेजेंस से ही हमें एक शांति, एक सुकून, एक पॉजिटिव वाइब्रेशन फील होती है। और इसके बिल्कुल ऑपोजिट कई बार हम किसी ऐसे व्यक्ति से मिलते हैं जिससे जो कन्वर्जेशन हो रही है बहुत ही अच्छी है, बट हमें फिर भी उनसे बात करने के बाद में एक नेगेटिव फीलिंग, कनिंग फीलिंग या फिर ऐसी फीलिंग आती है कि हमारी एनर्जी ड्रेन हो गई। तो ये इम्पैक्ट औरा का ही होता है। औरा अर्थात हमारा सूक्ष्म एनर्जी फील्ड, मतलब सूक्ष्म ऊर्जा जितनी ज़्यादा प्योर, जितनी ज़्यादा क्लीन रहेगी, उतना ही हमारे चेहरे पे तेज रहेगा, हमारा चेहरा चमकेगा, दूसरे हमसे प्रभावित होंगे, लोग हमसे बात करना चाहेंगे, उन्हें हमसे पॉजिटिव एनर्जी फील होगी। बट रोज़ डेली लाइफ में या रोज़मर्रा में हम इतने लोगों से मिलते हैं कि हमारा औरा उनके कारण भी इम्पैक्टेड होता है। अगर हम लोअर एनर्जी वाले लोगों से मिल रहे हैं, क्योंकि हम इन आंखों से तो देख नहीं सकते ना, सबकॉन्शियस माइंड से सेंस करते हैं, बट उसके लिए भी हम क्या करते हैं, एंटर कर जाते हैं उनके औरा और औरा में। तो क्या होता है, डेली लाइफ में हमारा औरा इम्पैक्ट होता रहता है, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हमें अपने औरा को स्टेबल बैलेंस बना के रखना और इसके लिए अलग अलग तरीके हैं जो कि मैं आपको लास्ट में बताती हूँ। इसके अलावा औरा के अलग अलग कलर्स भी होते हैं। हालाँकि वैज्ञानिकों का इसके ऊपर मतभेद है, पर अलग अलग कलर भी कुछ डिपिक्ट करते हैं। जैसे कि अगर आपके औरा का कलर नीला आता है तो ये आपकी inner peace को, अंदर अंदरूनी शांति को बताता है। अगर येलो होता है तो फिर ये आपकी कॉन्फिडेंस को, आपकी हैप्पीनेस को बताता है। अगर ग्रीन है तो आपकी बैलेंस एनर्जी को बताता है, आपकी हीलिंग प्रोसेस को बताता है। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट कलर भी बताते हैं। और जैसे इंसानों का औरा होता है वैसे ही जगह का भी औरा होता है। जैसे बहुत बार हम ऐसी जगह पे जाते हैं, धार्मिक स्थलों पे जाते हैं, मंदिर मस्जिदों में जाते हैं, तो हमें फ़ील होता है वहाँ पे बैठने मात्र से हमें एक शांति का अनुभव होता है। उसका कारण क्या है? उसका कारण है कि ऐसे स्थानों पर बहुत सारे रिचुअल्स होते हैं, बहुत सारी मेडिटेशंस होती हैं, पूजा होती है, मंत्र उच्चारण होते हैं। लोग भी जो आते हैं वो प्योर वाइब्रेशन, पवित्र भावनाओं के साथ में आते हैं, पवित्र आस्था के साथ में आते हैं। और बहुत सारे स्ट्रांगली रिचुअल होने के कारण वहाँ का औरा भी उतना स्ट्रांग बनता है कि जब हम वहाँ पे बैठते हैं तो हमें वो शांति की फीलिंग होती है। तो ऐसे हम अपना औरा बना सकते हैं, औरा स्ट्रॉन्ग भी बना सकते हैं, औरा प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं। तो इसके अलग अलग तरीके हैं। औरा स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए हम टेक्निक यूज़ कर सकते हैं कि हम अपनी जो थॉट प्रोसेस है उसे पॉजिटिव रखें। जितना हम पॉजिटिव रहेंगे, जितना हमारा थॉट प्रोसेस पॉजिटिव रहेगा, उतना हमारा औरा स्ट्रॉन्ग रहेगा। जो भी हमारे औरा में एंटर करेगा उसको वैसी ही वाइब्रेशन आएगी, वैसी ही फीलिंग आएगी। और हमें ये भी करना है कि रेगुलर बेसिस हफ्ते में दो बार या एक बार अपना औरा क्लींस भी करना है। उसके अलग तरीके भी हैं, या तो औरा क्लींस meditation के थ्रू भी आप कर सकते हैं, या फिर सॉल्ट वाटर बाथ के थ्रू भी अपना औरा क्लींस कर सकते हैं। एक तरीका है कि आप मेडिटेट करें। जैसे ही आप अपने साथ डेली टाइम स्पेंड करते हैं, आप मेडिटेट करते हैं, तो आप स्वयं में एक शांति और एक स्थिरता को अनुभव करते हैं। ध्यान करते समय हमें एक शांति की फीलिंग आती है जिससे हमारा एक पॉजिटिव औरा जनरेट होता है। हालांकि हम टेक्निक कोई भी यूज़ कर सकते हैं, visualization technique यूज़ कर सकते हैं, आनापाना सती ध्यान कर सकते हैं, या सिंपल अपने साथ बैठ के सांसों पे सिर्फ ध्यान देना, कोई भी meditation का टेक्निक यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा एक टेक्निक है कि जब भी हम पानी पिएं, क्योंकि हमारी बॉडी में eighty percent, seventy percent sorry water water है, तो जित जब भी हम पानी पिएं तो पानी को चार्ज करके ग्रेटिट्यूड के साथ पिएं। पानी में वो एनर्जी होती है कि जो कि बहुत जल्दी हमारा थॉट प्रोसेस, हमारे वर्ड्स को पिक करती है। तो जितनी लविंग एनर्जी के साथ, जितनी पॉजिटिव वाइब्रेशन पानी को दे के चार्ज करके हम पानी पिएंगे, उससे भी हम अपना औरा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं और प्रोटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप ये भी रख सकते हैं कि नेचर में टाइम स्पेंड करें। जितना नेचर के साथ, नेचर की जो वाइब्रेशन होती है बहुत ही पॉजिटिव होती है। इसीलिए एक टेक्निक है कि आपको कुछ भी बताना है तो आप जाओ पेड़ को हग करो, उसको कुछ अपनी बात, कोई सीक्रेट बताना चाहो तो बताओ, क्योंकि उनके पास में इतनी ऑब्जर्व, इतनी पावर, पॉजिटिव पावर होती है कि वो आपकी नेगेटिव एनर्जी को ऑब्जर्व करके उसे कन्वर्ट कर देते हैं। मदर अर्थ के पास में ये पावर है कि वो आपकी अननेसेसरी नेगेटिव एनर्जी को पॉजिटिव यूज़फुल एनर्जी में कन्वर्ट कर देती है। तो नेचर में टाइम स्पेंड कीजिए। इसके अलावा अपना जहाँ पे आप रहते हैं उस स्थान को भी बड़ा व्यवस्थित रखिए, अच्छे से साफ़ सुथरा रखिए। जितनी भी चीज़ें आपने रखी हैं अगर वो अच्छे से ठीक जगह पे होंगी तो आपकी हर एक चीज़ एक वाइब्रेशन जनरेट करती है। अगर सुंदर से अच्छी फ्रेगरेंस के साथ में हर जगह पे अपनी चीज़ रखी हुई है, साफ़ सुथरा घर है, तो वहाँ का भी एक औरा जनरेट होता है। तो घर को मेस मत कीजिए। इन टेक्निक से आप अपना औरा बना सकते हैं, अपने स्थान का औरा बना सकते हैं, स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं और ख़ुद को प्रोटेक्ट रख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आपको पसंद आया हो। अगले वीडियोस के लिए हमसे कनेक्ट रहें। Thank you.